Hello everyone, welcome to Stock Money Makers. आज हम बात करेंगे क्रूड ऑयल के वीकली एनालिसिस के बारे में, फोर्थ से लेके एट्थ मई तक क्या हमारे टेक्निकल बाय और सेल है, हम वो डिस्कस करेंगे क्रूड ऑयल के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, stock money makers dot com हमारी WEBSITE है, उसको विजिट करना ना भूलें, जहां पे आपको डेली अपडेट्स मिलेगा, डेली ब्लॉग्स मिलेंगे। ब्लॉग सेक्शन में आप जाके निकल, कॉपर, नेचुरल गैस और बाकी इक्विटी स्क्रिप्ट्स के व्यू देख सकते हो। दूसरी बात मैं ये बता दूं कि स्टॉक मनी मेकर्स आप देख सकते हो यूट्यूब पे सत्रह हज़ार सब्सक्राइबर क्रॉस कर चुका है। तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन हो जाइए। एमसीएक्स की और इक्विटी दोनों लिंक आपको टेलीग्राम चैनल की मिल जाएगी। आप देख सकते हो एमसीएक्स और इक्विटी दोनों टेलीग्राम चैनल लिंक है। हमारी WEBSITE की भी लिंक है stock money makers dot com, Instagram page, Facebook page और एलिस ब्लू में हमारे रेफरेंस में अगर आप अकाउंट ओपन करते हो तो लाइफ टाइम आपको इक्विटी और एमसीएक्स में फ्री कॉल्स मिलेंगे। प्रीमियम ग्रुप में आपको ऐड कर लिया जाएगा। तो ये सारी लिंक आपको हमारे कोई भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आपको सारी लिंक से आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पे आप देख सकते हो कि बेनिफिट क्या है। टेलीग्राम पे हम लाइव कॉल शेयर करते हैं, मार्केट में फ्री ट्रायल कॉल आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और प्रॉफिट स्क्रीनशॉट भी आपको देखने मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं स्टॉक मनी मेकर्स की। हम एनालिसिस के बारे में बात करते हैं तो क्रूड ऑयल आप देख सकते हो कि एक रेंज में क्रूड ऑयल ट्रेड कर रहा है, एक ब्रेकआउट लेवल पे क्रूड ऑयल ट्रेड कर रहा है। अगर क्रूड ऑयल यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो आप देख सकते हो क्रूड ऑयल का जो लेवल है 1654 आने वाले वीक में अचीव हो सकता है। यानी कि क्रूड ऑयल मंडे से लेके फ्राइडे के बीच में इजीली 1654 का जो लेवल है वो टच कर सकता है। क्रूड ऑयल का जो ब्रेकआउट है मैं आपको बता दूं, अगर क्रूड ऑयल मंडे को 1550 तोड़ देता है तो उसका जो फर्स्ट टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो समथिंग अराउंड 1578। अगर 1578 क्रूड ऑयल क्रॉस कर देता है तो 90% चांसेस है क्रूड ऑयल का 1654 का आने का। तो मैं आप सभी को ये नोट डाउन करने के लिए, ये लेवल नोट डाउन करने के लिए बोलूँगा कि आप ये लेवल नोट डाउन कर लीजिए। One five seven five, one five seven five का लेवल है। ओके, ये लेवल अगर क्रूड ऑयल तोड़ देता है मंडे के बाद, या मंडे को या मंडे के बाद आने वाले वीक में कभी भी अगर ये लेवल टूट जाता है 1575 का, तो अपसाइड में हम जो लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा 1654 का। सेकंड टारगेट जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्रूड ऑयल में वो रहेगा समथिंग अराउंड 1756 का। तो वन सिक्स अराउंड 200 पॉइंट का मूवमेंट हमें इजीली मिल सकता है क्रूड ऑयल में अगर क्रूड ऑयल 1575 तोड़ देता है तो आने वाले वीक में। तो 200 पॉइंट की रैली बहुत हो जाती है एक ट्रेडर के लिए वीकली बेसिस पे। और अगर मैं नीचे की बात करूं तो क्रूड ऑयल में एक नीचे का रेंज है जहां पे क्रूड ऑयल ट्रेड कर रहा है, वो 0.50% का जो अब फिबोनाची रिट्रेसमेंट है। आज हम जो एनालिसिस कर रहे हैं वो पूरा PRICE ACTION के ऊपर कर रहे हैं, पूरा टेक्निकल पे कर रहे हैं। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से अगर 1491 के नीचे क्रूड ऑयल ट्रेड कर रहा है या क्रूड ऑयल सस्टेन करता है तो जो हम टारगेट एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो 1329 का है, यानी कि 170 पॉइंट नीचे डाउनफॉल टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि क्रूड ऑयल जब तक 1491 से लेके वन सिक्स, वन फोर नाइन वन से लेके जब तक क्रूड ऑयल 1575 के बीच में ट्रेड कर रहा है, यानी कि 70 से 80 पॉइंट के बीच में क्रूड ऑयल ट्रेड कर रहा है, तब तक आप कोई भी पोजीशन क्रिएट ना करें। अगर आपको इंट्राडे बेसिस पे लेवल्स चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से अपडेटेड रहिएगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो के। लेकिन मेरा सजेशन ये रहेगा कि जब आपको बाई करना हो तो आप 1575 के ऊपर बाई कीजिए। आपका जो पहला टारगेट है वो 1654 रहेगा और जो दूसरा टारगेट है वो 1756 रहेगा। ये वीकली एनालिसिस है, तो ऐसा नहीं कि मंडे को ब्रेकआउट दिया 1575 ऊपर 1654 तक आया तो आने वाले ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे तक वो नेक्स्ट टारगेट भी इजीली अचीव कर सकता है जो कि 1756 का है। ओके, तो सेकंड टारगेट जो डाउनफॉल के बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ, 1491 से आप क्रूड ऑयल को सेल कर सकते हो। जो फर्स्ट टारगेट आप एक्सपेक्ट करोगे वो 1329 का रहेगा। इजीली ये टारगेट अचीव हो सकता है। 170 पॉइंट का टारगेट इनफ होता है डाउन साइड के लिए। ओके, और बाकी जो इंट्राडे लेवल्स है हम वो यहाँ पे टेलीग्राम में अपडेट कर देंगे। Thank you, have a nice day, happy trading. Don't forget to like and subscribe Stock Money Makers, और जितना हो सके उतना हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन करके ट्रेडिंग चालू कर दीजिए। Thank you, have a nice day.